हेलो स्टूडेंट, मैं Saurabh KOHLI आपका हार्दिक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? आई होप आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। बच्चों, मैं आज आपसे चर्चा करूंगा 11 मार्च 2022 की worksheet का गतिविधि पत्रक कक्षा 6 से 8 के लिए, जिसका सीरियल नंबर है 44 और एक भारत श्रेष्ठ भारत पर है ये भी आधारित। तो चलिए देखते हैं। और इसको शुरू करने से पहले जो कोई भी हमारे चैनल के साथ नया जुड़ा हो, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल वाले बटन को जरूर प्रेस कर ले ताकि सारी नोटिफिकेशन उस तक जरूर मिल सके। चलिए देखते हैं आगे। हमारे देश भारत में विभिन्न भाषाएं बोली जाती हैं। यही विविधता भारत की एक अनूठी विशेषता है। भारत की एक छोटे से शहर में विभिन्न भाषाएं बोलने वाले व्यक्ति रहते हैं। नीचे दिया गया दंड आलेख यानी कि बार ग्राफ, ये, ये बार ग्राफ है, शहर में विभिन्न भाषाएं बोलने वाले व्यक्तियों की संख्या को दर्शाता है। अब देखिए, अलग-अलग भाषा बोलने वाले व्यक्ति मराठी, पंजाबी, हिंदी, अंग्रेजी, तमिल, उर्दू। अब ये देखिए किस तरह से 1000 व्यक्ति इस लाइन तक, 2000 व्यक्ति इस लाइन तक, 3000 व्यक्ति इस लाइन तक, 4000, 5000, 6, 7। तो इस तरह ये डाटा इकट्ठा किया हुआ है। दंड आलेख के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर भी देने हमें। तो ये ग्राफ है हमारे सामने और इसके आधार पर हमें उत्तर भी देने हैं। कौन सी भाषा सबसे अधिक बोली जाती है? तो इसमें हमें सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली भाषा कौन सी दिख रही है? मराठी नहीं, पंजाबी नहीं, अंग्रेजी नहीं, तमिल नहीं, उर्दू नहीं, हिंदी। हिंदी सबसे बोले जाने वाली भाषा हमें दिख रही है। उस भाषा का नाम बताइए जो सबसे कम प्रयोग में लाई जाती है। तो यहाँ सबसे कम प्रयोग में हमें कौन सी दिख रही है? मराठी नहीं, पंजाबी नहीं, हिंदी नहीं, अंग्रेजी नहीं, उर्दू नहीं, तमिल। तमिल सबसे कम बोली जाने वाली इसमें ग्राफ में दिख रही है हमें। अब आगे तीसरा प्रश्न हम देखें बच्चों, अंग्रेजी की जो तुलना में हिंदी बोलने वाले व्यक्ति कितने अधिक है? तो आप देखें इधर ये हिंदी का है डाटा और ये अंग्रेजी का है। तो अंग्रेजी बोल रहे हैं 6000, हिंदी बोल रहे हैं सात, साढ़े सात हज़ार, यानी कि डेढ़ हज़ार ज़्यादा। तो ये कितना फ़र्क है तुलना में बोलने वाले व्यक्ति डेढ़ हज़ार ज़्यादा। इस शहर में कुल व्यक्तियों की संख्या क्या है? इस शहर में कुल व्यक्तियों की संख्या 8000 है।
इस शहर में कुल व्यक्तियों की संख्या आठ हज़ार है। अपने सहपाठियों से उनकी मातृभाषा के बारे में आंकड़े इकट्ठे करिए। इकट्ठे आंकड़ों के दंडारेख, यानी कि ये इसको हम दंडारेख बोलते हैं, ग्राफ टाइप आलेख के रूप में निरूपित कीजिए। तो अभी हमने देखा बच्चों, बार ग्राफ के ज़रिए हमने सीखा कि कौन-कौन सी भाषाएं कहाँ-कहाँ किस तरीके से बोली जा रही हैं। तो आप सभी इस चैनल के साथ जुड़े रहिए, इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।